ओम शान्ति मेरे नैनों के सामने एक बहुत सुन्दर पानी के छर्णों की आवाद और जल से बढ़ा हुआ निरमल पानी का ताला और उस तालाब में मैं नईया को देख रहा हूँ और उस नईया में मैं को और से देख रहा हूँ एक सुन्दर प्रकाश में प्रभू इश्वर जो मुझे अंदर से मेरे सद्गुरु नजर आ रहे हैं मैं प्रणाम करता हूँ और वहां से बहुत शक्ति शाली समर्थ विचारों की जैसे दिव्य प्रकाश की गिरने मेरी और आ रही है और उन समर्थ किर्णों से जैसे मुझे आवाज सुनाई दे रहा है कि आप बहुत विशेश हो आप इस रुष्टे पर एक महान कलाकार हो आप समर्थ और शक्ति शाली हो ऐसे सद्गुरु से मुझे बहुत ही पवित्र और सकारात्म उर्जा प्राप्त हो रही है मानो मैं एक शक्ति की नईया में सद्गुरु के भरोस से संपूर्ण अपनी जीवन की नईया आपके हवाले कर दी सद्गुरु आप ही इस ववसागर से मुझे पार लगा दोगे आप दिव्य और शक्ति शाली कि वैया हो तसद्गुरु की नईया में मैं एक दम निश्चेन तहू जैसे बिलकुल भैस से मुक्त चिंता से मुक्त बला से अपने आपको सद्गुरु के सानिध्य में प्रसन्नता का दुआउं का अनुभो कर रहा हूं और अपने श्रधा प्रेम स्नेह और आदर और आज्याओं को पालन करते हुए कि मैं एक विशेश हूं तो विशेश कारिय करने का लक्ष लेते हुए मैं अपने सद्गुरु प्रभु इश्वर को दिल से प्रणाम करते हुए धन्यवाद करता हुए धन्यवाद करता हुए ओम शांती मैं एन्यवाद झाला उंस ओम करते हुए तो प्रिज्वर्म जाए झाल